अगर मैं आपसे ये कहूँ कि आप देखेंगे तो एक मूवी, पर आपको लगेगा ऐसे कि जैसे आप कोई क्राइम थ्रिलर वेब सीरीज़ देख रहे हों। जी हाँ, जब तक मूवी ख़त्म होगी तब तक आपने दो मर्डर मिस्ट्रीज़ देख ली होंगी और वो कैसे सॉल्व होती हैं ये भी। अगर आपको अंदाज़ा नहीं लगा तो मैं बता दूं कि मैं tovino thomas की anweshippin kandethum फिल्म की बात कर रही हूँ, जो कि मलयालम भाषा की फिल्म है और आज नेटफ्लिक्स पे रिलीज़ हुई है। वैसे इसका थिएटर रिलीज़ पिछले महीने हो चुका है। इस फिल्म में दो मर्डर केसेस चलते हैं। पहला केस है लवली माथन मर्डर केस और दूसरा केस है श्रीदेवी मर्डर केस। पहला केस 1993 का है और दूसरा केस 1988 का। लवली माथन मर्डर केस से फिल्म की ओपनिंग होती है। यह एक लड़की की कहानी है जो कॉलेज से आते हुए अपने घर के एरिया के अंदर ही मिसिंग हो जाती है और जैसा कि शक होता है उसका मर्डर हुआ होता है, वो भी एक अबैंडन्ड पड़े कंपाउंड में। वहाँ के इस्तेमाल ना होने वाले कुएं से उसकी लाश मिलती है और सीधा शक जाता है उन दो लड़कों पर जो उससे पहले वाले दिन उसका पीछा कर रहे थे, उसके साथ दुर्व्यवहार कर रहे थे। पुलिस स्टेशन ले जाकर उनकी खूब खातिरदारी करी जाती है, पर एसआई आनंद को, जो रोल निभा रहे हैं tovino thomas, उनको एक काफ़ी इंट्यूटिव पुलिस ऑफिसर दिखाया गया है। उन्हें कहीं ना कहीं उन दोनों पर शक नहीं होता है। अब जब टोविनो कोशिश करते हैं केस को सही से सुलझाने के लिए, तो as a junior officer, as a new entry उनको ऊपर से पड़ती है फटकार। इसमें बहुत तरीके के एंगल्स आ जाते हैं, रिलीजियस, पॉलिटिकल, एडमिनिस्ट्रेटिव, और कहाँ कहाँ पे कि इस केस से रिलेटेड किस किस की दुखती नफ्स और दुख रही है। सो अनऑफिशियली फोरेंसिक्स डिपार्टमेंट के साथ मिलकर टोविनो कोशिश करते हैं केस को सही से सुलझाने की और ये भी प्रयास करते हैं कि किसी बेगुनाह को सज़ा ना हो जाए। पर tovino thomas और उनकी टीम बेगुनाह होते हुए भी सज़ा के हकदार बन जाते हैं, सस्पेंड हो जाते हैं, जब तक कि एक एसआई उनको रिडेम्पशन का मौका नहीं देते हैं। अब ये रिडेम्पशन है या नहीं ये पता नहीं, लेकिन श्रीदेवी केस उनके लिए रिडेम्पशन का एक मौका बन के आता है। छः साल पुराना केस होता है, कोल्ड केस में होता है। इस केस का गुनाहगार अभी भी पकड़ा नहीं गया हुआ होता है और उनके सीनियर ऑफिसर, टोविनो के सीनियर ऑफिसर उन्हें ये बोलते हैं कि अगर पकड़ा गया बंदा तब भी ठीक है, नहीं पकड़ा गया तब भी ठीक है, एटलीस्ट तुम्हारी रिपोर्ट के बाद हम ये कर पाएंगे कि तुम्हारे लिए कुछ थोड़ा सा मुआवजा, कुछ थोड़ा सा तुम्हारे लिए एक बफर जोन रख पाएंगे जहाँ पे तुम दोबारा से अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को निभाना शुरू कर पाओ।
Sridevi murder case को सुलझाते हुए tovino thomas अपनी पुरानी गलतियों को बिल्कुल भी रिपीट नहीं करते हैं, तो इसीलिए एक घंटे दस पंद्रह मिनट के बाद की मूवी जो है थोड़ी स्लो डाउन होती है। दोनों केसेस का ट्रीटमेंट बहुत अलग दिखाया है। पहला केस बड़ी झटपट धड़पट भागता है, एकदम रेलगाड़ी की पटरी जैसे दौड़ रही हो। दूसरा केस उतना ही स्लो है, हर एंगल से आराम से इत्मीनान से चाय के ऊपर खाने के साथ चर्चा करते हुए दिखाया गया है। दो अलग केस दो अलग अप्रोचेस से दिखती हैं। सबसे ज़्यादा मज़ा तब आता है जब लास्ट में आपको लगता है कि आपको सब पता लग गया एज अ व्यूअर, पर जब तक आप लास्ट का एक सीन नहीं देखते हैं जहाँ पे सब लोग भाग रहे हैं, पुलिस की जीप भी जा रही है, काली गाड़ी जा रही है, और जब तक आप वो रिकवर नहीं करते हैं सुसाइड नोट, तब तक वो जो हुक है वो बना रहता है। उस सीन को देखने के बाद फिर से गुत्थी को सुलझाने की बात शुरू होती है, बैकग्राउंड स्टोरी चलती है और समझ में आता है कि कितनी चालाकी से tovino thomas ने, एसआई आनंद ने अपना दूसरा केस सुलझाया है। पर एक बार फिर tovino thomas और उनकी टीम बारिश में जीप में इंतज़ार करते रह जाते हैं, क्योंकि उनके भाग्य में एक बारी फिर से उन्हें ऐसा केस मिला जिसको उन्होंने सुलझाया तो ज़रूर, पर जिसमें से उनकी खुद की ज़िंदगियों के तार उलझ गए। पहले केस में भी एक इंसान की मौत हुई थी, इस केस में भी आरोपी की मौत हुई। तो क्या ये सही मायनों में इनके लिए रिडेम्पशन हुआ या रिडेम्पशन ऑफ सॉर्ट्स हुआ? सोच के देखिए कितना खूबसूरत ख्याल है और कितनी खूबसूरती से फिल्माया गया है। और जब तक आप इन ख्यालों के साथ सोचेंगे तब तक फिल्म के क्रेडिट रोल होने शुरू होते हैं और लास्ट में दिखाया जाता है कि ये तीनों आर्म्ड रिजर्व में हैं। जीनू इब्राहिम की लिखाई इस फिल्म की बहुत ही मस्त है। डेब्यू कर रहे हैं डायरेक्टर डार्विन। बहुत दिनों के बाद मैंने कोई मलयालम फिल्म देखी और बहुत अच्छी लगी। नेटफ्लिक्स पे अवेलेबल है, देखिएगा ज़रूर।